हाय एवरीवन, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RADHA KI RASOI BYSJS। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लेकर आई हूं गणपति बप्पा के लिए बेसन के मोदक की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे modak बनाने के लिए सबके सबसे पहले बेसन को भून लेंगे। तो यहाँ पे एक पैन में चार टेबल स्पून घी लेंगे। तो आप घी तेल किसी भी चीज़ में बना सकते हैं, लेकिन modak या कोई भी मिठाई हो तो घी में ही स्वादिष्ट लगती है। तो इसलिए मैं यहाँ पे घी ली हूँ। तो चार बड़ा चम्मच घी ली हूँ टेबल स्पून से। और उसके बाद एक कप बेसन है, ये नॉर्मल बेसन है जो हम लोग घर में यूज करते हैं वही है, ना मोटा ना पतला, मीडियम वाला बेसन है। तो बेसन को डाल करके लो फ्लेम पे इसे भुनेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं भुनना है, नहीं तो बेसन जल जाएगा। और इसको कलर इसका नहीं चेंज करना है फ्रेंड्स, बस इतना भुनना है कि ये भुन जाए, इसमें से खुशबू आने लगे और इसका कलर चेंज ना हो, तो इतना ही बस भुनना है। बेसन को लगातार चलाते हुए भुनना है। तो जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे बेसन भुन चुका है और बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। तो यहाँ पे चीनी ऐड करेंगे। तो तीन चौथाई कप चीनी है। तीन चौथाई का मतलब एक कप से थोड़ी सा कम है, आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा और एक कप से थोड़ा सा कम चीनी है। और यहाँ पे एक कप दूध है, जिस कप से बेसन ली थी एक कप, उसी कप से एक कप दूध है। और मेजरमेंट के लिए फ्रेंड्स आप अपने घर की कोई भी कटोरी कप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, उससे सारा मेजरमेंट करेंगे, रेशो परफेक्ट आएगा। तो कोई भी आप अपने घर की कटोरी कप सेट कर सकते हैं। इसको लगातार चलाते हुए पकाना है और लो फ्लेम पे ही पकाना है फ्रेंड्स, हाई फ्लेम पे नहीं इसे पकाना है। और यहाँ पे केसर है, चार चम्मच दूध में, गर्म दूध में चार चम्मच केसर भिगो कर रख दिए थे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पे इसे डालें, वरना स्किप भी कर सकते हैं आप। तो जैसा कि देख सकते हैं कि थोड़ा सा सूखा सूखा मिश्रण हो चुका है। तो इसमें आधा कप डालेंगे मिल्क पाउडर है, थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे। और यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ, तो यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद करके ही इसे मिलाना है। थोड़ा थोड़ा करके मिला लें अच्छी तरह से इसको, उसके बाद गैस का फ्लेम जलाएंगे। तो यहाँ पे अच्छी तरह से ऐसे मिल जाता है, नहीं तो उसमें गुठली वगैरह रह जाती है। जैसा कि देख सकते हैं कि आप इसमें मिल्क पाउडर अच्छी तरह से मिल चुका था। तो यहाँ पे गैस अब जला करके लो फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि ये पैन छोड़ने लगे। जैसा कि देख सकते हैं अभी पैन में थोड़ा चिपक रहा है, ये अच्छे तरह से तैयार हो जाएगा। तो पूरा पूरा पैन छोड़ देगा। तो जैसा देख सकते हैं कि पैन छोड़ दिया है, एकदम अच्छे तरह से हो गया है। और चेक करने के लिए एक टुकड़ा लेंगे इसका और देखिए बॉल जैसा बनाए हैं, ना हाथ में चिपका है, तो ऐसा ही रखना है डो को। और इसे अब एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसको ठंडा होने देंगे थोड़ा। तो इसको इतना ठंडा करेंगे, थोड़ा सा गुनगुना रह जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मिश्रण ठंडा हो चुका है, हल्का सा गर्म है, बस जिस इतना गर्म है कि उसको हाथों से आप आराम से छू सकते हैं। तो इतना ही गर्म मिश्रण इसको बना में modak को बनाना है। तो मेरे पास एक modak मोल्ड है, तो इसी से modak बनाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं थोड़ा सा घी से ग्रीस कर दिए हैं इसे, ताकि modak आसानी से निकल जाएगा। अब लेंगे बेसन वाला थोड़ा सा मिश्रण और इसे थोड़ा सा ओवल शेप में कर लेंगे और इसको थोड़ा सा अंगुली से पेश करते हुए इसको दबा देंगे और उंगली की मदद से इसको थोड़ा सा ऊपर से स्मूथ कर देंगे ताकि ये ऊपर से अच्छा से स्मूथ हो जाए। अब यहाँ पे modak मोल्ड को खोल करके modak को निकाल लेंगे और बहुत ही आसानी से निकल जाता है। अब जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना प्यारा modak बनकर तैयार है और इसकी डिज़ाइन अब देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारी आई है फ्रेंड्स। तो आप इस modak को ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। गणपति बप्पा का पूजन आ रहा है तो गणपति बप्पा के लिए इस modak को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। जैसा कि देख सकते हैं कि आप हाथ से भी modak बना सकते हैं, आपके पास अगर मोल्ड ना हो तो उसको थोड़ा सा गोल गोल करते हुए ऊपर से ले जाते हुए एकदम अच्छी से ये आसान तरीके से एकदम बन जाता है हाथ से भी modak. तो मोल्ड ना हो तो आप हाथ से भी modak को बना सकते हैं, या इस मिश्रण से आप गोल गोल लड्डू का भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे फिर वापस से इसी प्रकार से modak को बना लेंगे। और फ्रेंड्स मो-, मोल्ड को एक ही बार बस घी से ग्रीस करना है, बार बार नहीं करना है। एक बार ग्रीस कर देंगे, सारा modak आपका बनकर तैयार हो जाएगा। और एक कप बेसन से फ्रेंड्स एक किलो से यहाँ ज़्यादा modak बनकर तैयार हुआ है। और यहीं आप मार्केट में ख़रीदने जाएंगे तो बहुत ही महंगा मिलेगा। थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो आपके घर पे modak बनकर बप्पा के लिए तैयार हो जाएगा, वो भी नेचुरल तरीके से। मार्केट में आजकल आप लोग को तो पता है ही कितना मिलावटी चीज़ें मिलती हैं। तो ऐसे ही सारे modak को बना करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पे सारा modak बनकर तैयार हो गया है, जैसा कि देख सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर से इसको डेकोरेट कर देंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, इसे भी आप चाहें तो करें, वरना ज़रूर इसे स्किप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा बस अच्छा लगने के लिए मैं यहाँ पे सारे modak पर लगा देंगे।
ऑरेंज फूड कलर, आप पिस्ता या तो सिल्वर वर्क हो तो भी लगा सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, बेसन का मोदक बनकर तैयार है बप्पा के लिए। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और इस गणपति पूजन में ज़रूर इसे ट्राई करिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। इसे किसी भी पर्व पर आप बना सकते हैं या तो घर में अगर भगवान जी रखे हैं तो उनके भी पूजा भोग के लिए इस मोदक को जब भी चाहें आप बना सकते हैं। झटपट बनकर तैयार हो जाता है, इसमें थोड़ा भी टाइम नहीं लगता है। और फ्रेंड्स, इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।